वेलो गाईज वेल्कम बैक टो माई योट्यूब चैनल तो आज हम करेंगे बीट रूट हार्वेस्ट जो बड़े-बड़े हो गए हम उन्हें हार्वेस्ट करेंगे तो चलिए हाप हार्वेस्टिंग देखिए लूटा थे किया देखिये तो यह देखिये एक चुक अधर को बड़ा हो गया है यह देखिय कि तो पहले इसको निकाल लेता है डाइ estado क और यह देखिये कितना मफ्ट हार वेस्ट आया हैं तो और कि सारे थोड़े से छोटें तो हम उन्हें थोड़ी दिन रहने देगे और यह किये वाला भी कर लेते हार्वेस्ट ये भी ठीक ही साइज है जिन्दा जादा बड़ा न छोटा बाकी ये सब तो छोटे छोटे से हैं इसको छोटे हैं बाकी सारे तो चली आगे करते हैं और वो वाले चली इस पर करते हैं ये देखिए भी थोड़ा बहुत हो गए इसे भी खाड़ी लेते हैं वैसे देखिए वैसे अब जो मतलब इतने छोटे भी रहे गए है जैसे कि वो देखिए वो जो मैंने बताया था वो इतने छोटे भी रहे गए अब उनका बल्ब जादा बड़ा नहीं होगा क्योंकि अब गर्मियों का मौसा मा रहा है तो इनका बल्ब जादा बड़ा नहीं होगा अब जितना है वह उतना ही रहेगा फिर भी हम देखेंगे छोड़े से छोटे रहन देंगे एक्सपेरिमेंट करने के लिए कि वह बड़ा होता है या फिर नहीं तो हम यह वाला करते हैं यह तो यह द वो और यह दू है तो बागी और करते हैं अब यह वाला यह तो कुछ भी नहीं है यह देखेंगे कितना छोटा समय कřो अज़के पत्ते बड़े थे तो में लगा कि बड़ा हो गया होगा तो यह वाला बड़ा हैं यह देखें यह देखिए कितना साइज ठीक है ना जादा बड़ा फिर से ना जादा छोटा यह देखिए अब बाकी करते हैं यह वाला तो छोटा सा है यह वाला तो अब मैं वीडियो को फास्ट करके थोड़ी सी फास्ट करके आपको पूरी हार्वेस्टिंग दिखाता हूं यह वाल जादा स्टी है प्रूब कर दो एक में आय खाए। कि तो सब की हार्वेस्टिंग हो गई अब मैं सब को एक जगह एक खटा करके आपको दिखाता हूं कितने मेरे पास हुआ है यह देखिए है और वेस्टिंग के बाद कर रिजल्ट कितने सारे मारे पस चुकुंदर आया इनका साइस बेशक से छोटा है पर यह खाने में कितने सारे हैं और देखिए हमारे पास कितने सारे चुकंदर आ गए हैं कुछ छोटे हैं कुछ बड़े हैं तो चलिए अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूले तो चलिए मिलते हैं नई वी